हेलो दोस्तों, welcome back to finance Jankari YouTube channel. मैं हूं अभिजीत और आज की वीडियो में मैं आपको HDFC bank business debit card का unboxing एंड रिव्यू देने वाला हूं। अगर आप भी सोच रहे हैं HDFC bank का business debit card लेने का, तो क्या आपको ये कार्ड सही में लेना चाहिए, ये कार्ड कैसे दिखते हैं, इस कार्ड का क्या क्या बेनिफिट्स है, सारे चीजें मैं आपको इन डेप्थ डिटेल्स में इस वीडियो के अंदर कवर करने वाला हूँ। तो आप सबसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज आप इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना। चलिए दोस्तों, सबसे पहले हम HDFC bank business debit card का unboxing करते हैं। unboxing करने के बाद मैं आपको इन डेप्थ डिटेल्स में बताऊंगा इस कार्ड का क्या क्या बेनिफिट्स है। दोस्तों आप देख सकते हैं कार्ड कुछ इस तरह से दिखते हैं। आपको ऊपर में HDFC bank का लोगो मिल जाएगा और साथ ही साथ अपोजिट साइड में आपको यहाँ पे इजी शॉप बिजनेस कार्ड लिखा मिल जाएगा। और दोस्तों अगर आप यहाँ पे देखोगे थोड़ा ध्यान से तो ये इंटरनेशनल डेबिट कार्ड है जिसमें आप इंटरनेशनल ट्रांजैक्शंस भी यहाँ पे कर सकते हैं। दोस्तों मैं यहाँ पे कार्ड का डिटेल्स हाइड कर रहा हूँ क्योंकि ये सारे कॉन्फिडेंशियल डिटेल्स है जो कि मैं आप लोगों के साथ शेयर नहीं कर सकता हूँ। तो आप देख सकते हैं कार्ड कुछ इस तरह से दिखते हैं, ठीक है। और यहाँ पे नीचे आप देख सकते हैं मेरा नाम यहाँ पे लिखा हुआ है। दोस्तों इसका बैक साइड में आपको कुछ खास नहीं दिखने वाला है, जैसे नॉर्मल डेबिट कार्ड दिखता है तो वैसे आपको यहाँ पे सारी चीजें मिल जाएगा। ऊपर में स्ट्रिप्ट है और नीचे आपका CVV रहेगा। और दोस्तों सबसे नीचे आपको यहाँ पे जो भी फोन बैंकिंग का यहाँ पे कस्टमर केयर ऑफिशियल नंबर है वो सारे नंबर आपको यहाँ पे नीचे दिख जाएगा। अगर आपको कार्ड वगैरह ब्लॉक करना है आप दोस्तों ये सारे जो भी नंबर है उस नंबर पे कॉल करके अगर आपका कार्ड मिसयूज होता है या आपका कार्ड या कहीं पे भी लॉस्ट हो जाता है तो आप अपना कार्ड को ब्लॉक कर सकते हैं। तो दोस्तों मैंने आपको दिखा दिया HDFC bank का business debit card कैसा दिख। चलिए दोस्तों अभी हम देखते हैं किट के अंदर और क्या क्या चीज आपको मिल जाता है। दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं किट के अंदर आपको इतने सारे डॉक्यूमेंट्स मिल जाता है। चलिए दोस्तों मैं आपको एक एक करके दिखाता हूँ कि इसमें कौन कौन सा डॉक्यूमेंट्स आपको मिलता है। दोस्तों सबसे पहले आपको इस तरह से एक ब्रोचर मिल जाता है जिसमें आप देख सकते हैं your debit card is your EMI card too. जैसे कि आप सबको पता है HDFC bank का जो डेबिट कार्ड होता है तो वो सारे डेबिट कार्ड में डेबिट कार्ड EMI का भी ऑप्शन आते हैं। और दोस्तों नीचे डेबिट कार्ड EMI का क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है वो सारे आपको यहाँ पे दिख जाएगा, तो आप वीडियो को पॉज करके ये सारी चीजें देख सकते हैं। दोस्तों आपको उसके साथ साथ इस तरह से एक और ब्रोचर भी मिलता है। दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे लिखा हुआ है कि आप अपना डेबिट कार्ड या ATM का पिन कभी किसी के साथ शेयर मत करना। और साथ ही साथ आप यहाँ पे नेट बैंकिंग, अपना कस्टमर ID और पासवर्ड भी कभी किसी को शेयर मत करना। और सबसे इंपॉर्टेंट, आप OTP किसी भी अननोन पर्सन को कभी भी मत दीजिए। और साथ ही साथ डेबिट कार्ड और क्रेडिट कार्ड का जो डिटेल्स होते हैं वो आप प्लीज अपने पास रखिए, किसी को भी इसको मत शेयर कीजिए। अगर ये सारी चीजें आप ध्यान रखते हैं तो आपका ATM card से कभी भी कोई मिसयूज नहीं होगा। और दोस्तों इस किट के अंदर आपको एक बेनिफिट्स ब्रोचर भी मिल जाता है। वहां पे आपको दिख जाएगा कि ये जो HDFC bank का business debit card है उसमें क्या क्या बेनिफिट्स मिलता है। सबसे पहले दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ, इस कार्ड में आपको 200 रुपीज स्पेंड पे 1 रुपीज का कैशबैक मिलेगा। साथ ही साथ इसमें आपको पेट्रोल सरचार्ज वेवर भी मिल जाता है, यानी अगर आप पेट्रोल पंप से दोस्तों फ्यूल डलवाते हो जो सरचार्ज होते हैं वो भी मिल जाएगा। साथ ही साथ दोस्तों आपको यहाँ पे एक इंश्योरेंस कवर दिया जाता है जो कि अप टू 10 लाख रुपीज होता है। दोस्तों इसमें आपको जीरो लायबिलिटी होते हैं। दोस्तों अगर आपके कार्ड से कोई भी मिसयूज होता है तो आप 24 आवर के अंदर कस्टमर केयर में रिपोर्ट कर सकते हैं। उसके बाद आपके ऊपर कोई भी लायबिलिटीज नहीं रहेगा, जो भी चीजें होगा वो सारे बैंक हैंडल करेगा। दोस्तों जैसे कि मैंने आपको बताया इस कार्ड के अंदर आपको 6 लाख रुपीस पर डे का ATM withdraw limit मिल जाता है जो कि बहुत ही अच्छा है।
दोस्तों बैक साइड में भी आपको कुछ खास नहीं मिलता है, वही जो मैंने बेनिफिट्स ऑलरेडी आपको बताया वो सारे बेनिफिट्स यहाँ पे मेंशन किया गया है, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं। और नीचे की तरफ आप देख सकते हैं फोन बैंकिंग नंबर दिया गया है। अगर आपको अपना कार्ड ब्लॉक करना है या आपका कार्ड के रिलेटेड कोई भी क्वेरीज है तो आप ये सारे जो भी फोन नंबर्स है इनमें आप कॉल करके जानकारी ले सकते हैं। दोस्तों उसके बाद आपको HDFC bank credit card का टर्म एंड कंडीशंस के लिए भी एक आपको यहाँ पे एक डॉक्यूमेंट मिल जाएगा, तो आप ये डॉक्यूमेंट्स को पूरा अच्छे से रीड कर सकते हैं, जिसमें आपका हर एक टर्म एंड कंडीशंस मेंशन होता है। और यहाँ पे एक कस्टमर कमिटमेंट का भी एक लेटर मिल जाता है, तो इसको भी आप अच्छे से रीड कर सकते हैं। दोस्तों मैंने HDFC bank business debit card के बारे में सारे चीजें ऑलरेडी बता दिया। अभी एक चीज और रह गया है जो कि है इसका फीस। दोस्तों अगर आप एक HDFC bank का प्रीमियम कस्टमर है, जैसे classic account customer, preferred account customer या इन्फिनिया कस्टमर, तो आपको ये जो कार्ड है ये फ्री में मिल जाएगा। आपके लिए कोई भी ज्वाइनिंग फीस या कोई भी एनुअल फीस नहीं लगता है। दोस्तों अगर आप एक नॉर्मल HDFC bank का कस्टमर है तो आपको यहाँ पे 250 रुपीज प्लस GST आपको यहाँ पे एनुअल चार्जेस देना पड़ेगा और जो ज्वाइनिंग फीस है वो भी सेम है। दोस्तों इस कार्ड का replacement and reissuance charge 200 rupees plus GST है। और अगर आप इस कार्ड से ATM pin generation करना चाहते हो तो आपको यहाँ पे 50 रुपीज प्लस GST लगता है। लेकिन दोस्तों ये जो पिन जनरेशन प्रोसेस है ये आप ऑनलाइन दोस्तों नेट बैंकिंग के थ्रू फ्री में कर सकते हैं। अगर आप इस कार्ड को रेलवे स्टेशन में टिकट खरीदने के लिए यूज करते हैं तो वहां पे आपको 30 रुपीज प्लस 1.8% ट्रांजैक्शन अमाउंट देना पड़ता है, जो कि IRCTC की तरफ से चार्ज किया जाता है। तो इसलिए आप ध्यान रखिएगा, जब भी आप बुक करें टिकट तो इस कार्ड से कभी भी मत कीजिए, इससे आपको एक्स्ट्रा चार्जेस देना पड़ सकता है। सो दोस्तों उम्मीद करता हूँ HDFC bank business debit card का रिव्यू एंड unboxing वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज एक लाइक कर दीजिएगा। एक लाइक से बहुत ही ज्यादा मोटिवेशन मिलता है आगे और आपके लिए ऐसे अच्छे अच्छे वीडियो बनाने के लिए। और दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। सब्सक्राइब करने के साथ साथ पास में जो बेल आइकन है उसको भी प्रेस कर दीजिएगा। इस चैनल के ऊपर मैं banking, personal finance and investment related updates देता रहता हूँ। और दोस्तों अगर आपके मन में कोई भी सवाल है या दोस्तों आप कोई सजेशंस देना चाहते हैं तो प्लीज आप नीचे कॉमेंट कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिएगा। चलिए दोस्तों मिलते हैं आप सबके साथ नया और एक फ्रेश वीडियो में। तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।